फाइनली टाटा के तरफ से एक Tata Neu एप्लीकेशन लॉन्च हो गया है, जो कि आप यूपीआई भी यूज कर सकते हैं और टाटा की जितने भी डिजिटल सर्विसेज है सारे आप यूज कर सकते हैं। इस वीडियो में आप जानने वाले हैं किस तरह से Tata Neu एप्लीकेशन को यूज करेंगे और इस तरह से हम यहाँ पे यूपीआई यूज कर सकते हैं, बैंक account को कैसे लिंक कर सकते हैं, किस तरह से मनी ट्रांसफ़र करते हैं। आज की इस वीडियो में सारा डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके आप यहाँ पे डायरेक्ट आ जाएंगे प्ले स्टोर में और इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लेंगे Tata Neu को। जैसे ही आप इंस्टॉल कर लेंगे तो आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो चलिए हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, मेरा इंस्टॉल हो चुका है। और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे लोगो खुल जाएगा Tata Neu का। उसके बाद यहाँ पे देखिए बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखाए जाएंगे, जैसे कि शॉप, ईट, ट्रेवल्स, उसके बाद earn reward, simply your payments. तो आप यहाँ पे आसानी से पेमेंट भी कर सकते हैं। Let's start पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए मोबाइल नंबर यहाँ पे आप इंटर करेंगे। हम यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कर देते हैं और ये referral code आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए गेट ओटीपी पे आप क्लिक करें।
referral code वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
चलिए हम यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए जो मोबाइल नंबर आप दिए हैं उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा, ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद ईमेल आईडी इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए सारा कुछ इंटर कर चुके हैं। उसके बाद let's go पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लोकेशन का परमिशन दे देंगे। एक्सप्लोर पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे टाटा पे का होम पेज आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए सिंपल यहाँ पे इंटरफेस बनाया गया है, आप बहुत ही आसानी से क्लिक में किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे यूपीआई यूज करेंगे, किस तरह से बैंक account को ऐड करेंगे, सारा कुछ इस वीडियो में आपको कवर करने वाले हैं।
तो आप होम पेज पे आ जाएंगे तो जो भी ऑफर होगा यहाँ पे देखिए आ रहा है ऑफर। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्कैन एंड पे का, सेंड मनी का और पे बिल का और फाइनेंशियल का। यहाँ पे आ जाते हैं न्यू पास में दिया गया फाइव परसेंट और more new coins on Tata Neu. तो ये कॉइन्स का एक रुपया यहाँ पे बताया जा रहा है और new coins will be valid एक ईयर। तो जो भी आप यहाँ पे कॉइन्स अर्न करेंगे वो उसका वैलिड एक ईयर रहेगा। आप एक ईयर में कभी भी उसको रुपये में बदल सकते हैं। एक्सप्लोर में आप देख सकते हैं ग्रोसरीज का आप यहाँ पे ऑर्डर कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स का, मोबाइल्स का, फाइनेंस का, ब्यूटी का, उसके बाद होटल का, फ्लाइट का, उसके बाद ड्रिंक का भी आप यहाँ पे हेल्थ, इंटरटेनमेंट, टाटा आईपीएल, तो बहुत सारे आपको यहाँ पे फैसिलिटी देखने को मिल जाता है। इसके बाद न्यू पास में हम आपको बता दिए एक कॉइन का एक रुपया, उसका जो कॉइन आप कमाएंगे वैलिड एक ईयर तक रहेगा। एक ईयर में कभी भी आप रुपये में बदल सकते हैं न्यू कॉइन्स को। जो भी यहाँ पे खर्चे करेंगे इस ऐप्स के द्वारा आपको फाइव परसेंट तक आपको अर्न करने को मिलेगा। मान चलिए आप इस ऐप्स के द्वारा एक सौ रुपये खर्च किए तो पाँच परसेंट का होता है पाँच रुपये, तो पाँच न्यू कॉइन्स आपको मिल जाएंगे, यानी कि पाँच रुपये आपको मिल जाएंगे। टाटा पे यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। तो टाटा पे पे क्लिक करेंगे तो चलिए हम टाटा पे पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए आपको यूपीआई सर्विस देखने को मिलता है। तो यहाँ पे यूपीआई सर्विस में यहाँ पे देखिए बैंक account ऐड ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ऐड बैंक account आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऑप्शन। यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद जो भी आपका सिम है उस बैंक में लिंक है उसको आप क्लिक करेंगे। जिससे मेरा एक नंबर है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और सेंड एसएमएस पे हम क्लिक कर देंगे ताकि जो भी मेरा इस सिम से बैंक अकाउंट लिंक होगा वो यहाँ पे एसएमएस वेरिफिकेशन कर लिया जाएगा। तो चलिए मेरा यहाँ पे देखिए एसएमएस वेरिफिकेशन हो रहा है। एसएमएस वेरिफिकेशन होने के बाद आप कौन से बैंक का खाता है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। तो बहुत सारे यहाँ पे SBI, bank of Baroda आपको मिल जाएंगे। तो चलिए मेरा जो है पेटीएम पेमेंट बैंक है, तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आ चुका है मेरा account number, IFSC code, saving account. तो यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। के बाद बैंक अकाउंट यहाँ पे आपका ऐड हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अगर आपका दो बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है, अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, ये थ्री डॉट है ना, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए डिलीट अकाउंट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट जो है डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे फाइनली एक ही अकाउंट बचा। तो अगर आप किसी और यूपीआई एप्लीकेशन यूज करते हैं तो आपका यूपीआई पिन जो उस एप्लीकेशन में बना है वही रहेगा, हालांकि आप चेंज कर सकते हैं। तो चेंज कैसे करना है या कैसे अगर आप नया दोबारा बनाना चाहते हैं, कैसे बनाएंगे यूपीआई पिन Tata Neu से, तो थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए चेंज यूपीआई पिन है, रीसेट यूपीआई पिन है। तो चलिए हम यहाँ पे जो है चेंज यूपीआई भी पिन कर सकते हैं और रीसेट यूपीआई पिन भी कर सकते हैं। तो चलिए हम रीसेट यूपीआई पिन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए डेबिट कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट यहाँ पे इंटर करेंगे। वैलिडेट जो आपका मंथली और एक्सपायरी ईयर होता है वो यहाँ पे इंटर करेंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे ऑटोमेटिक हो जाएगा फिल। इसके बाद जो आप पिन बनाना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चार डिजिट का या छः डिजिट का आप सेट करेंगे। सभी बैंक के अलग अलग होता है, तो कंफर्मेशन में आप वही पिन देंगे। इसके बाद राइट वाले निशान पे क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पे यूपीआई पिन बन जाएगा। यूपीआई पिन बनने के बाद यहाँ पे देखिए अगर बैलेंस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना यूपीआई पिन इंटर करेंगे तो आप Tata Neu app से जो है बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए राइट वाले निशान पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा जो है बैलेंस है छः सौ बयालीस रुपया सत्ताईस पैसा है यहाँ पे दिखाया जा रहा है। इसके बाद स्कैन एंड पे करके भी आप किसी को पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि अलाउ कर देंगे। और यहाँ पे आप कोई भी क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं या नहीं तो आपके गैलरी में पड़ा हुआ है तो उसको आप इजीली से अपने फाइल में सेलेक्ट करके जो है उसको क्यूआर कोड को जो है आप ले सकते हैं और स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको लाइव ही आपको दिखा देते हैं न्यू एप्लीकेशन से। तो यहाँ पे देखिए अमाउंट यहाँ पे इंटर करना है, तो चलिए हम यहाँ पे दस रुपया इंटर कर देते हैं आपको दिखाने के लिए। दस रुपया यहाँ पे इंटर करेंगे और यहाँ पे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम यूपीआई पिन इंटर करेंगे और यहाँ पे हम पे कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पेमेंट ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। रिक्वेस्ट मनी कर सकते हैं, सेंड मनी कर सकते हैं, चेक बैलेंस कर सकते हैं, account ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। अगर आपको चेक बैलेंस करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, account ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऐड account पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही ऐड account पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको account नंबर, फिर confirm account number, IFSC code, आप यहाँ पे होल्डर नेम दे सकते हैं, account होल्डर नेम। उसके बाद मोबाइल नंबर ऑप्शनल है, दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। सारा डिटेल इंटर करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बीस रुपये हम भेजना चाहते हैं, वो बीस रुपये एंटर करके और यूपीआई पिन डाल के आप यहाँ पे देखिए पेमेंट कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन मेरा सक्सेसफुल हो चुका है। इसके बाद अगर आपका कोई कार्ड है सेव करके जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐड कार्ड पे क्लिक करेंगे और कार्ड का यहाँ पे नाम इंटर करेंगे और यहाँ कार्ड नंबर, उसके बाद एक्सपायरी डेट एंड ईयर करके आप कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं।